ये फूल है पेंटास का, इनसे पता करते हैं इनके पास इस फूल को कितना टाइम हो गया है।
दो साल पूरे हो गए, तीसरा साल लग गया।
तो देखिए इन्होंने ये है सेफलेरा, इसे अम्ब्रेला प्लांट भी बोला जाता है। इसे इन्होंने कटिंग से लगाया है एक बड़े, और ये है एक पुरानी बकेट जिसमें इतना सारा पुदीना इन्होंने उगाया है। ये मॉप का डब्बा है जिसका बेहतरीन यूज इन्होंने किया है। स्वागत है आपका Gardening and Creativity में, मैं हूं उत्तराखंड हल्द्वानी से। तो फ्रेंड आज मैं आपको दिखा रही हूं एक बिल्कुल ही नया गार्डन। तो दोस्तों आज मैं आपको लिए चल रही हूँ अपनी भांजी के घर, जहाँ मैं आपको दिखाऊंगी काफ़ी सारे पौधे, साथ में शेयर करूँगी कुछ प्लांट स्टैंड। तो देखिए इस तरह से इन्होंने स्टैंड में सारे ही पौधों को अरेंज किया है। बहुत अच्छा आइडिया है कम जगह में ज़्यादा प्लांट लगाने का। गेट की एक तरफ इस तरह के स्टैंड बनाए हैं और गेट की दूसरी तरफ कुछ ऐसे स्टैंड बनाए हैं। दोनों तरफ के स्टैंड मैंने आपको दिखा दिए हैं और एक एक करके प्लांट भी दिखाऊंगी, बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो पहले बात करती हूँ प्लांट स्टैंड के ऊपर। प्लांट स्टैंड को इन्होंने अपने लोकल वेल्डर से बनवाया है अपने जगह के अकॉर्डिंग। आप देखिए सबसे नीचे यहाँ पे इन्होंने लगा दिए हैं सिंगोनियम के पौधे लगाए हैं, क्योंकि स्टैंड में नीचे की तरफ धूप बहुत कम रहती है तो इन्होंने छाया में चलने वाले पौधे नीचे रखे हैं और फूलों वाले पौधे ऊपर की तरफ रखे हैं। सिंगोनियम के जस्ट ऊपर इन्होंने समी का पौधा रखा है, घर में लगाने के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है और छोटे-छोटे फूल आते हैं पिंक और येलो कलर के। और ये है ड्रेसिना। जैसे जैसे धूप तेज होती है तो ड्रेसिना को ये नीचे रखेंगी। अभी धूप इतनी तेज नहीं हुई इसीलिए इन्होंने ऊपर इसने रखा है। ये देखिए कितना अच्छा कलर इसका आया है। उसके बाद इधर लगाया है क्रोटन का प्लांट। कई सारे कलरों में क्रोटन आता है, काफ़ी कलरफुल हमारे गार्डन को ये प्लांट बनाता है। परमानेंट प्लांट है, आप इसे अपने गार्डन में ऐड कीजिएगा। और ये है बुद्धा पाम। ये है एमेरेलस लिली का प्लांट। साल में इस एक ही बार ये फूल देता है। अप्रैल और मई में ये फ्लावरिंग करते हैं। पूरे साल प्लांट बना रहता है, फ्लावरिंग बस इसी सीजन में होती है। बल्ब से इसे लगाया जाता है। इसके ऊपर से रखा है सफलेरा का प्लांट। बहुत अच्छी ग्रोथ इन पौधों की हुई है क्योंकि ये खूबसूरत फूलों वाला पौधा है पेंटास का। काफ़ी पुराना पौधा है, मैं कई बार इनके घर आई हूँ तो ये हमेशा ही इसी तरह से खिला रहता है। कटिंग से भी आप इसे लगा सकते हैं, बहुत महंगा पौधा ये नहीं मिलता है तो हमेशा ही देखिए इस तरह से ये फ्लावरिंग पे रहता है। और इसके तीन चार कलर आते हैं, pink colour, white colour. White colour भी आपको दिखाऊंगी। देखिए दूसरा प्लांट ये है वाइट कलर का, इसमें भी भर भर के गुच्छे फूलों के आ गए हैं।
तो दो पौधे हैं और बहुत टाइम पहले इन्होंने इन्हें लिया था। इनसे ही पता करते हैं इन पौधों को इन्होंने कब लिया था।
तो रेखा बताइए जरा ये प्लांट आपके पास कब से है?
इसको दो साल पूरे हो गए तीसरा साल लग गया।
तो देखिए इन्होंने बताया इसे दो साल हो गए हैं।
अगर आपको भी परमानेंट फूलों वाला पौधा कोई चाहिए तो आप इस पौधे को ले आइए। इसे कटिंग से भी लगाया जा सकता है। कहीं से अगर आपको कटिंग मिलती है, कटिंग से लगा लीजिए या फिर आप प्लांट ला सकते हैं। देखिए कितने अच्छे इसकी फ्लावरिंग हो रही है। दो साल इनके पास हो गया है, अभी भी ये प्लांट एक दो साल और चलेंगे। इन्होंने इन दोनों पौधों को हंड्रेड रुपीज़ में लिया था, यानी पर प्लांट फिफ्टी रुपीज़ का। तो देखिए अब मैं ऊपर वाले लाइन पे जाती हूँ। तो सेफलेरा तक यहाँ पे दिखा दिया था, उसके बाद है लेडी पाम। इस मैं स्टैंड भी आपको ठीक से दिखा रही हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाएगा किस तरह से आप स्टैंड बना सकते हैं। इन्होंने स्टैंड में एक रेलिंग सी भी बनाई है ताकि हवा से इनके पॉट गिरे ना। ये है मूनलाइट फाइकस और नेक्स्ट प्लांट है हमारा मधुकामिनी का। तो देखिए ये एक पौधा है मधुकामिनी का, इसमें काफ़ी सारा बीज तैयार हो चुका है। रेड कलर का बीज जो है वो तैयार है जर्मिनेशन के लिए, आप इसे लगा सकते हैं। ग्रीन कलर के भी इसमें बहुत सारे बीज हैं। वो ये ग्रीन कलर का बीज ये अभी तैयार नहीं हुए हैं। जो ये रेड कलर के बीज हैं इससे आप नए पौधे तैयार कर सकते हैं। मधुकामिनी काफ़ी अच्छा प्लांट है, इसके फूलों से बहुत अच्छी भीनी भीनी सी खुशबू आती है। जब ये खिलता है सारा गार्डन हमारा महक जाता है। ये है एलोवेरा का प्लांट। काफ़ी बड़े साइज़ के इनके पॉट हैं तो ग्रोथ भी बहुत अच्छी चल रही है प्लांट्स की। अपने सभी पौधों की देखभाल खुद से करती हैं, कोई माली इनके घर में नहीं है। और ये है पीस लिली। देखिए पांच फ्लावर इसमें खिलने वाले हो रहे हैं। लकी प्लांट माना जाता है, एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है, इंडोर में रखने के लिए काफ़ी अच्छा प्लांट है। तो इन्होंने छाया में इसे रखा है, अच्छी ग्रोथ यहाँ पे इसकी भी हो रही है। और इधर है बोट लिली, ये है स्लीपिंग हिबिस्कस, ऊपर फिर से ड्रेसिना। प्लांट की ग्रोथ आप साथ साथ में देखते रहिए। देखिए इसे कटिंग से या रूट डिवाइड करके भी लगा सकते हैं। बहुत जल्दी कटिंग से लगने वाला पौधा है ड्रेसिना। और इस लाइन पे आते हैं तो यहाँ पे स्नेक प्लांट रखा है एक। तो देखिए कुछ इस तरह से ये स्टैंड है, इसकी हाइट कुछ कम है पहले वाले से। दो सेल्फ थी, इसमें एक सेल्फ है। ये है रोज, रोज भी अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है।
प्लांट स्टैंड में आप एक सेल्फ भी बना सकते हैं, दो भी बना सकते हैं या फिर तीन सेल्फ भी आप कस्टमाइज करा सकते हैं। तो देखिए स्नेक प्लांट, इनका स्नेक प्लांट गलने लग गया था, इसीलिए इन्हें, इन्होंने इसे कुछ दिनों के लिए धूप में रखा है। और ये है सुख शांति का प्लांट, देखने में काफ़ी अच्छा होता है। फूल नहीं आते हैं पर छोटे-छोटे से फूल इसमें दिखाई दे रहे हैं, पर इसकी ब्यूटी इसके पत्तों से ही है, बहुत खूबसूरत दिखाई देता है प्लांट। बहुत महंगे पौधे में। और ये है ड्रेसिना, ग्रीन ड्रेसिना है। छाया में भी ये प्लांट अच्छा चलता है, धूप में भी। यहाँ पर एक पाम है, उसका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। और ये है लिपस्टिक पाम, थोड़ा कॉस्टली प्लांट है पर काफ़ी अच्छा लगता है। अभी पत्ते थोड़े से इसके जल गए हैं, बहुत ज़्यादा कोहरा था विंटर सीजन में इसीलिए। और ये है जूनिपर का प्लांट, बड़े से पेड़ की तरह भी ये होता है। और देखिए इधर लेडी पाम एक और है और काफ़ी अच्छी ग्रोथ इस पौधे की भी चल रही है। उसके बाद ये है फाइकस पांडा, काफ़ी अच्छा इंडोर प्लांट भी है, छाया में भी चलता है, धूप में भी इसकी बहुत अच्छी बोनसाई भी आप बना सकते हैं। दो प्लांट यहाँ पर हैं फाइकस पांडा के, देखिए कितना खूबसूरत हो रहा है ये प्लांट, काफ़ी पुराना है। दो फाइकस पांडा के बीच में एक पाम का प्लांट रखा हुआ है। इधर है गोल्डन डस्ट क्रोटन, श्रृंगार या पारिजात, इसमें बीज भी बनता है, बीज से आप इसे लगा सकते हैं इजीली। काफ़ी लकी माना जाता है घर में रखने के लिए। जब इस, ये फ्लावरिंग पे होता है बहुत अच्छी खुशबू अपनी फैलाता है। ये एक बकेट है, बकेट में इन्होंने पुदीना लगाया है। पुदीने की ग्रोथ आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी पुदीने की ग्रोथ चल रही है। और इधर दिखाती हूँ, ये एक मॉप का डब्बा है, मॉप खराब हो गया था तो उसी की ये बकेट है, उसमें इन्होंने डेंथस लगा दिया है। तो कुछ इस तरह से थे एक तरफ के पौधे। देखिए मैं पूरा स्टैंड आपको दिखा रही हूँ। स्टैंड में इन्होंने रेलिंग लगाई है, रेलिंग से सपोर्ट मिलता है, प्लांट हवा से गिरते नहीं है। इस तरह से स्टैंड बनाने से कम जगह में काफ़ी सारे पौधे लगाए जा सकते हैं। अब चलते हैं गेट की दूसरी तरफ। बहुत ज़्यादा पौधे नहीं हैं पर बहुत अच्छे से इन्होंने पौधों को मैनेज किया है, इसीलिए मैं आपको दिखा भी रही हूँ।
आज का वीडियो बनाने का मकसद ही यही था, प्लांट्स के साथ साथ plant stand भी आपको मैं दिखा पाऊँ। गेट की दूसरी तरफ चलें तो फिर इस तरह से कुछ एक स्टैंड बनाया है। इसमें करी पत्ता है, एरिका पाम है और सॉन्ग ऑफ इंडिया है ग्रीन कलर का। ये बड़ी पत्ती वाला है चाइना पाम। और नीचे देखिए यहाँ पर अरेलिया है और पर्पल हार्ट, बेबी टीयर्स और ये गेंदे के प्लांट, ये सभी इन्होंने बीज से लगाए हैं गेंदे के प्लांट। और इधर फिर सेफ्लेरा कटिंग से लगाया है। इधर तुलसी का पॉट, यहाँ पर सारे ही एरिका पाम। बड़े साइज के दो पॉट हैं जिनमें एरिका पाम लगाया है। उसके बाद इधर है ब्लीडिंग हार्ट। विंटर सीजन में ये डोरमेंसी में होते हैं, अब जाके इनमें फ्लावरिंग शुरू हो गई है। बड़ा प्लांट दिखाया था, उसी से कटिंग लेके इन्होंने बनाया है, इसे कटिंग से लगाया था। अब ये भी काफ़ी बड़ा हो गया। पेंट का छोटा सा डब्बा है, उसी में इन्होंने कटिंग लगाई है।
और डब्बा दिखाई भी नहीं दे रहा है, बस प्लांट हमारा यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
और इधर देखिए जिरेनियम, इनसे जाकर ही पूछती हूँ इतनी अच्छी ग्रोथ के लिए ये अपने पौधों में क्या डालती हैं।
तो रेखा बताओ आप इनमें कब और कितनी बार साल में इन पौधों में आप खाद डालती हैं?
मैं तो इसमें साल भर में एक बार जब कटिंग जड़ों की करती हूँ तो इसमें गोबर मिक्स करके और थोड़ा डीएपी मिक्स करके डालती हूँ।
इन्होंने बताया साल में एक बार एक गोबर की खाद डालती हैं और कभी-कभी अपने सभी पौधों में कुछ दाने डीएपी के भी डाल देती हैं, तो जिससे पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छी चलती है।
इस कॉर्नर में कबाड़ से जुगाड़ से ही प्लांटर बनाए हैं। ये पर्पल हार्ट देखिए छोटे से डब्बे में लगा है, ये भी कितना खूबसूरत ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे। अगर आप भी अपने पौधों के लिए स्टैंड बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो से भी कुछ आइडिया आप ले सकते हैं।
तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा होगा और कुछ आइडिया मिल गए होंगे अपने गार्डन के लिए भी। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में। Bye bye, happy gardening.